अगर तुमने हिम्मत हो की हजार लोग तुमारे पीछी खड़े हो तो तुम सिर्फ एक ही जंग जीत पाओगे अगर हजार लोगोंने हिम्मत जुटा लेकि तुम उनके सामने खड़े हो तो पुरे दुनिया जीत जाओगे क्या कन्फर्म हो गए हैं फिल्म के ब्रॉडकास्ट राइथ कहां पहुची फिल्म की पूरी टीम मन्नक मांगने केज़ेफ चैप्टर टू के प्रीमियर पर दिन देरी के बाद प्रडक्शन टीम ने पुष्टी की है कि फिल्म स्वादा एप्रिल 2022 को सिनिमा घरों में रिलीज होगी केज़ेफ चैप्टर टू का प्रीमियर ऑक्टूबर 2020 के एंड में होने वाला था लेकिन चल रहे कोरोना वारिस महामारी और संज्रेदत के हेल्थ इशू से जुरेट प्रॉब्लम्स के कारण इसे जिले करना पड़ा 6 जुलाई को प्रशान नील द्वारा एक नई पोस्टर इमेज शियर की गई थी शुक्र है हमें उसके बाद बहुत लंबा इंतजान नहीं करना पड़ा में लीड आक्टर यश ने ऑगस्ट 2021 में अपने सोशल मीडिया पेज पर पुष्टी की कि 14 एप्रिल 2022 के लिए एक नई डेट सेट की जाएगी नई रिलीज की तारीक के साथ यह पता चला कि जी नेटवर्क ने ओफिशल तौर पर केजिय अफ चैप्टर टू के करनड तमिल टेलवू और मल्यालम वर्जिन्स के स्ट्रीमिंग राइट्स हासल कर लिए है जी टमिल टमिल भाषा की डविंग को ब्रॉडकास्ट करेगा जिसमें जी तेलवू, जी करनड और जी केरलम मल्यालम डविंग के लिए ब्रॉडकास्ट करेंगे इंटरनेशनली खबरें ऐसी आई हैं कि एमजन प्राइम वीडियो मई 2020 से सोचल मीडिया पर सर्कुलेट होने वारे ब्रॉडकास्टिंग राइट्स को खरीदने में इंट्रस्टेड है मार्श 2021 में नई अफ़ाहें ओनलाइन फैलने लगी कि फिल्म को एमजन पर 55 करोल रुपे में बेचा गया था हाला कि लेट्स OTT ग्लोबल ट्वीटर पेज ने कहा कि एमजन प्राइम अभी भी पोस्ट प्रोडक्शन डिजिटल रिलीस पर बातचीत कर रहा है केजिफ चैप्टर 2 के हिंदी डिब वर्जिन्स की प्लैनिंग यश द्वारा खुद की जाने वाली थी उन्होंने कहा कि वह हिंदी डियालॉक्स के लिए अपने एक्सिंट को परफेक्ट करना चाहते हैं हाला कि जब यह बात पता चली कि यश डविंग पर काम नहीं करेंगे यह कहते हुए कि बड़े परदे पर दर्शकों के एक्सिंट को समझना मुश्किल हो सकता है वही हाली में एक ख़वर सामने आई करनट स्टार्ट यश ने केजिय अफ चैप्टर टू टीम के साथ कोडलूर मुकामबिका मंदिर के धर्शन और पूजा अर्चना करने गए थे उन्होंने फिल्म की सफलता के लिए केजिय अफ चैप्टर वन की रिलीज से पहले मंदिर में पूजा अर्चना की वे पिछले दो दिनों से प्रोमोशन शुरू करने की तयारी में हैं केजिय अफ चैप्टर टू काफी बड़े पैमाने पर बनाई जा रही है फिल्म में रवीना टंडन और संजे दत भी हैं फिल्म 14 एप्रिल 2022 को रिलीज होने के लिए एकदम तयार है तो दोस्तों आप लोग इस फिल्म के लिए कितना एक्साइटेड हैं हमें कमेंट सेक्षिन में जरूर बताए इन दी एंड और भी सारे ने अपकमिंग मूवीज और कुछ इंट्रेस्टिक वैक्ट जानने के लिए देखते रहे हैं आपको कुछ हटके सुनने को कैसे मिलेगा तो इसी के साथ मैं सुम्भिका लेती हूं आपसे इर्जाजत टाटा बाई ठेक के